मेरे प्यारे दोस्तों, RAVI TEACHING CENTRE में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों मैं आप लोग के लिए हर रोज़ रात 9 बजे reasoning का टॉप 10 क्वेश्चन लेके आता हूं। आप लोग बस रोज़ रात 9 बजे मेरे साथ 10 से 15 मिनट reasoning पढ़ लीजिए, आपको एक्स्ट्रा से reasoning पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है, यदि इतना 34 गुना 15 बराबर 495 तथा 43 गुना 12 बराबर 504 हो तो 98 गुना 17 बराबर क्या होगा। यहाँ पे पूछ रहा है क्या होगा। SSC CPO 2017 में पूछा क्वेश्चन। देखिए पहले आप लोग दसों क्वेश्चन खुद से सॉल्व कीजिएगा, आपका 10 में से कितना नंबर आ रहा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या हो रहा है, इतना को इतना लिख रहा है, देखिए कैसे हो रहा है। आप लोग इसको इसको गुना कीजिए, 34 और 15 है, 34 और 15 गुना कीजिए कितना हो जाएगा 19, 5 15 4 19, 20 21 के 1 2 3 2 5, 510, ठीक है। आप लोग 34 और 15 को, इन दोनों को 34 और 15 गुना कीजिए कितना होगा 510 होगा। 510 में से इसको इधर वाले को माइनस कर देना है, 510 में से 15 को माइनस कीजिएगा तो कितना हो जाएगा 495 होगा, ठीक है। देखिए क्या कर रहे हैं हम लोग, पहले इन दोनों गुना कर रहे हैं, 34 से 15 गुना किए तो आया 510, 510 में से इधर वाले को माइनस कर दे रहे हैं, 510 में से 15 घटाइएगा तो कितना हो जाएगा 495, अगला निकल जाएगा। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, 43 गुना 12, 43 को आप 12 से गुना कीजिए, 43 को आप 12 से गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा 516। 43 को आप 12 से गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा 516। 516 में से हम बोल रहे थे इधर वाले को घटाना है, ये 12 घटाइएगा, 516 में से 12 को घटाइएगा तो कितना हो जाएगा 504, यही ना होगा। 516 में से 12 घटाइएगा 504 निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या लिखेंगे, देखिए 98 गुना 17 है, 98 को आप 17 से गुना कीजिएगा तो कितना होगा 8 7 56, 6 8 5, ठीक है, 9 7 63, 63 8, 63 और 8 हो गया 71, 71 5 76, 76 के 6 हाथ मेरा 7, 9 7 16, 1666 हो जाएगा। 1666 में से इधर वाला घटाना है, 1666 में 17 घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, 16 में 7 जाएगा तो कितना हो जाएगा 9, 9 हो जाएगा। उसके बाद देखिए 5 में एक जाएगा 4, कितना हो जाएगा हम लोग का आंसर 1649। यहाँ पे कितना हो जाएगा 1649, ए नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो रहा था, इन दोनों गुना कर रहे थे, इधर वाले को घटा रहे थे, इन दोनों गुना कीजिए, इधर वाले को घटा दीजिए, इन दोनों गुना कीजिए, इधर वाले को घटा दीजिए, कितना हो जाएगा हम लोग का आंसर 1600 यहाँ पे 49 हो जाएगा, 1649 ए नंबर आंसर हो जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, 74 लड़कियों की एक पंक्ति में श्वेता बाएं छोर से 27वें स्थान पर है, पलक श्वेता के दाएं 7वें स्थान पर है, पलक का स्थान पंक्ति के दाएं छोर की ओर से क्या है। ऐसे सीरियल 2017 में पूछा क्वेश्चन। देखिए शुरू से देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। 74 लड़की की एक एक पंक्ति में, एक पंक्ति में कितना लड़की है 74 लड़की है, ठीक है।
श्वेता बाएं छोर से 27वें स्थान पे, हम आपको बताए थे बाएं छोर से बोले तो देखिए बाएं हाथ ये है, दाएं हाथ ये है। बाएं छोर से बोले तो बाएं हाथ को अपने शरीर की ओर लाइए बाएं छोर से, और दाएं हाथ से बोले तो दाएं हाथ को अपने शरीर की ओर लाइए। तो बोला श्वेता बाएं छोर से 27वें स्थान पर है, तो बाएं छोर से इधर से आएगा, इधर से अपने शरीर से की ओर आएगा, बाएं छोर से 27वें स्थान पर कौन? श्वेता। श्वेता बाएं छोर से 27वें स्थान पर है, इसका मतलब उससे पहले 26 है, उससे पहले 26 लड़की है तब ना उसका स्थान 27वां होगा, ठीक है। पलक श्वेता के दाएं 7वें हैं। पलक जो है श्वेता के दाएं, दाएं इधर, पलक जो है, पलक श्वेता के दाएं 7वें स्थान पर है। पलक जो है, पलक जी श्वेता के दाएं 7वें स्थान पर है, तो फिक्स है, उसके बीच में 6 होगा। पलक का स्थान श्वेता से दाएं 7वें स्थान पर है तो 6 होगा, उसके बाद वो 7वें होगा, ठीक है। अब देखिए तो बोल रहा है पलक का स्थान पंक्ति में दाएं छोर से क्या होगा। देखिए टोटल कितना लड़की था पंक्ति में 74, 74 था। अब देखिए 26 एक श्वेता, 27, 27 और 6, 27 3 30 33 और 33 एक पलक 34। अभी और कितना लड़की बढ़ गया 34। और इधर कितना लिखिएगा आप तो 74 होगा, 34 और 40, इधर 40 होगा तभी ना 74 लड़की पूरेगा। बोला तो पंक्ति में 74 लड़की है, तो 26 यहाँ एक 27, 27 6 33, 33 1 34, 34। और इधर हम लोग कितना लिख देंगे जो 74 लड़की पूरेगा, 33 34 और 40, 34 और 40 74 लड़की हो जाएगा। देखिए हो गया अब हम लोग का 74 पूर्व भी गया, 40 एक 41, 41 6 47, 1 48, 48 और 26 74 हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है, पलक का स्थान पंक्ति में दाएं छोर से, तो दाएं छोर से इधर से है, तो बोला पलक का स्थान पंक्ति में दाएं छोर से इधर से कौन सा स्थान होगा। देखिए उससे पहले 40 लड़की है तो उसका स्थान क्या होगा, पलक का 41वां हो जाएगा। 40 उससे पहले है, इसका कितना हो जाएगा 41वां हो जाएगा, बी नंबर आंसर हो जाएगा। तीसरा नंबर क्वेश्चन है 27 9 2 1 35 7 3 2 36 4 4, तो यहाँ पे क्या होगा, NTPC 2016 में पूछा क्वेश्चन है। देखिए इसमें क्या हो रहा है, आप लोग क्या कीजिए, 27 है 9 है, 27/9 लिखिए, ये 27 है 9, 27/9 लिखिए, माइनस ये 2 लिखिए, ये वाला 2। देखिए अब 27 में 9 से भागा दीजिए कितना, 9 3 27 3 और 3 माइनस 2, 3 में 2 घटाइए कितना था 1, ये वाला निकल जाएगा। क्या हो रहा है, 27 9 था, 27/9 लिखे हम लोग, माइनस ये वाला 2 लिखिए, ठीक है। 27 में 9 से भागा दीजिए 3 और माइनस ये वाला 2, 3 में 2 जाएगा 1, ये वाला निकल जाएगा। यहाँ देखिए आप 35 है 7 है, क्या कर रहे हैं हम लोग, 35/7 लिखेंगे और माइनस यहाँ वाला माइनस करते हैं, माइनस 3 कर दीजिए। 35 में 7 से भागा दीजिए, 7 5 35, 5 हो जाएगा, 5 माइनस 3, 5 में 3 घटेगा 2 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए अब 36 है 4 है, क्या लिखिएगा आप 36/4 लिखिएगा और ये वाला माइनस में लिखा था -4, तो 4 को 36 को 4 से भागा दीजिए कितना हो जाएगा, 9 चौके 36, 9 बार में और -4, 9 में 4 जाएगा कितना हो जाएगा 5, यहाँ पे कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। हम लोग का आंसर हो जाएगा सी नंबर। 4 नंबर क्वेश्चन है, यदि इतना मोबिलिटी का कोड इतना है तो एग्जामिनेशन का कोड क्या होगा। NTPC 2016 में पूछा क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या आ रहा है, एम का नंबरिंग होता है 13। आपको हम ये सब पढ़ा चुके हैं Coding-decoding में, आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके देख सकते हैं। एम का नंबरिंग होता है, वहाँ आप ट्रिक से भी याद करा थे आपको ये सब नंबरिंग सब। एम का कोड होता है 13, ठीक है। आप इन दोनों को जोड़ दीजिए, 3 और 1 को जोड़िए कितना हो जाएगा 4। देखिए एम का पहला अक्षर 4 हो गया, ठीक है। ओ का नंबरिंग होता है ओ जो यहाँ है, ओ का नंबरिंग होता है 15, ओ का नंबरिंग होता है 15, इन दोनों को आपस में जोड़ दीजिए 5 1 6, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। बी का नंबरिंग होता है 2, 2 का 2 है। आई का नंबरिंग होता है 9, आई का 9 है। एल का नंबरिंग होता है, एल का नंबरिंग होता है 12, तो 12 देखिए एल का नंबरिंग होता है 12, 12 को लिख दीजिए, 2 वर्ड 9 वर्ड को आपस में जोड़ दीजिए, 2 1 3, एल का 12 होता है 3 हो गया। आई का नंबरिंग होता है 9, ठीक है। टी का नंबरिंग होता है 20, तो दोनों को आपस में जोड़ दीजिए, 20 को जोड़िए 2 0 2 हो जाएगा। वाई का नंबरिंग होता है 25, 25 ऐसे लिखिएगा 2 5, दोनों को जोड़ दीजिए 5 2 7 हो गया, ठीक है। उसी तरह से एग्जामिनेशन को हम लोग कैसे लिखेंगे, देखिए ई का कितना होता है नंबरिंग, ई का होता है 5, एक्स का होता है 24, तो 24 2 4 होता है, दोनों को जोड़ दीजिए 4 और 2 जोड़िएगा 6 हो जाएगा। ए का 1 होता है, एम का 13 होता है, तो 13 1 3 13, तो दोनों को जोड़िएगा 3 1 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा। आई का 9 होता है, ठीक है। एन का 14 होता है, तो 14 को आप लोग दोनों को जोड़िएगा 4 1 5 हो जाएगा। ए का 1 होता है, टी का 20 होता है, तो 20 2 0 जोड़िएगा कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। आई का 9 होता है, ओ का देखिए 15 होता है, तो 1 और 5 15, 5 1 दोनों को जोड़िएगा 5 1 6 हो जाएगा। एन का होता है 14, 1 4 14, तो दोनों को जोड़िएगा कितना हो जाएगा 4 1 5 हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा हम लोग को 5 6 1 4 9, 5 6 1 4 9, 5 1 2 9 6 5, यही हो जाएगा, बी नंबर आंसर हो जाएगा हम लोग का। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, पंकज एक आदमी की तरफ इशारा करते हुए कहता है वह मेरे चाचा की बेटी का भाई है, यह आदमी पंकज से किस प्रकार संबंधित है। SSC GD 2017 में पूछा क्वेश्चन। देखिए हम लोग बनाते हैं। पंकज एक आदमी की तरफ इशारा करते हुए कहता हुआ मेरे चाचा, अच्छा चाचा कैसे होगा बताइए, तो पंकज बोलता है वह मेरे चाचा, चाचा कब बोलेगा, पापा का भाई। ये सब हम आपको मत नहीं बताएंगे, आप हमको बताइए चाचा किसको बोलिएगा आप, पापा का भाई को, पापा का भाई को चाचा बोलिएगा, ठीक है। पापा का भाई चाचा, वह मेरे चाचा की बेटी, ये चाचा है, पापा का भाई ये चाचा है, ठीक है, पापा का भाई ये चाचा है, ठीक है। चाचा की बेटी, इसकी बेटी, चाचा की बेटी का भाई है, चाचा की बेटी का भाई है। पंकज एक आदमी की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि वह मेरे चाचा, चाचा कैसे होगा, पापा का भाई, वह मेरे चाचा की बेटी का भाई है, ठीक है, चाचा की बेटी का भाई है। यह आदमी पंकज से कैसे संबंधित है? पंकज वो आदमी को इसको क्या बोलेगा? अब देखिए ये सब हम आपको नहीं बताएंगे, आप हमको बताइए। बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, जानते हैं ये सबको, पापा चाचा ये सब तो हम लोग, चचेरा भाई सब तो हम लोग का खून में ही ये सब चीज़ें हैं। तो देखिए अब क्या ये लड़का पी जो है पंकज, इसको क्या बोलेगा? देखिए अब आप खुद आप सोचिए, हमको बताने की कोई ज़रूरी नहीं है। ये देखिए क्या है, पापा, पापा का भाई चाचा, चाचा का ये बेटी है, बेटी का भाई है, मतलब ये बेटा बेटी है, चाचा का बेटा बेटी है। आप बताइए हमको, चाचा का बेटा बेटी को आप क्या बोलते हैं? चचेरा भाई, चचेरा बहन। तो इसके बारे में बोला ये कौन है, ये क्या है, लड़का है, भाई है तो लड़का है, इसका भाई है तो लड़का है, तो इसको क्या बोलेगा पंकज? चचेरा भाई बोलेगा, इसको चचेरा बहन बोलेगा, चचेरी बहन। तो पंकज इसको क्या बोलेगा? चचेरा भाई बोलेगा। बी नंबर आंसर हो जाएगा। ये सब आप लोग खुद जानते होंगे। 6 नंबर क्वेश्चन देखिए, 826, 480, 346, 134, तो यहाँ पे क्या होगा? GROUP_D 2018 पूछा क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या हो रहा है, इसमें कुछ नहीं सोचना है, इन दोनों को माइनस कर दीजिए। 826 में से आप 480 घटाइएगा तो कितना हो जाएगा बोलिए, तो 346 ये वाला निकल जाएगा। आप इन दोनों को आप माइनस कीजिएगा तो ये वाला निकल जाएगा, ठीक है। अब आप इन दोनों को माइनस कीजिएगा तो ये वाला निकल जाएगा, हम लोग का आंसर निकल जाएगा। क्या है ये? 346 है। 346 में आप लोग 134 का माइनस कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, 2 1 2, 212 हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा, 212 हो जाएगा। GROUP_D 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सी नंबर आंसर। 7 नंबर क्वेश्चन है, इतना को इतना लिखा जाता है तो इतना को क्या लिखा जाएगा? एसएससी स्टेनो 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या हो रहा है, आप लोग देखिए ए से +2 कीजिए, ठीक है, ए से +2 कीजिए क्या होगा, बी सी, ठीक है। जेड में आप लोग -2 कीजिए, देखिए जेड -2 कीजिए क्या होगा, एक्स वाई जेड इधर से चल रहा है। फिर बी में आप लोग +2 कीजिएगा, बी सी डी, और फिर डब्लू में आप लोग -2 कीजिएगा, डब्लू एक्स वाई। क्या हो रहा है, एक बार +2 इधर से, एक बार +2 इधर से, +2 इधर से, +2 इधर से। उसी तरह से इसमें होगा, पहले +2 इधर से होगा, ई में +2 कीजिएगा क्या होगा, ई एफ जी जी हो जाएगा। अब इधर से आंसर से इधर जाएगा तो बी में -2 कीजिएगा क्या होगा, देखिए टी यू भी टी हो जाएगा, बी में -2 कीजिएगा क्या होगा, टी होगा। अब एफ में +2, ई एफ, एफ में +2 एफ जी एच एच हो जाएगा। अब यू में -2 कीजिएगा क्या होगा, एस टी यू एस हो जाएगा, एस टी यू। तो आंसर हम लोग क्या, एक बार +2, एक बार -2, एक बार +2, एक बार -2, आंसर क्या होगा, G T H S, G CH, C number answer हो जाएगा। 8 नंबर क्वेश्चन देखिए, विषम संख्या युग्म को चुनिए। SSC CPO 2017 में पूछा क्वेश्चन है। लाल, सफेद, नीला, पीला। देखिए इन चारों में से एगो विषम है, उसको चुनना है। देखिए हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, सफेद। वो कैसे, देखिए लाल, नीला, पीला, इन तीनों जो कलर है लाल, नीला, पीला, ये तीनों प्राथमिक रंग है, ठीक है। तो यही विषम हो जाएगा, हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, सफेद हो जाएगा। लाल, नीला, पीला, ये तीनों प्राथमिक रंग है। 9 नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो प्रश्न में दिए गए संख्या समूह से अधिकतम मेल खाता है। UP SSC 2018 में पूछा क्वेश्चन। देखिए बोल रहा है क्वेश्चन कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है चारों में से जो इससे अधिकतम मेल खाता है। देखिए इसमें क्या हो रहा है, आप लोग क्या किया रहा है यहाँ पे गुना 2 प्लस 2। देखिए 4 को गुना 2 कीजिएगा, 4 दूनी 8 और 2 जोड़िएगा 10 हो जाएगा। क्या हो रहा है, गुना 2 प्लस 2। यहाँ पे देखिए 10 में 2 से भागा दे दीजिए, 10 में 2 से भागा दीजिए कितना हो जाएगा 5, और 10 में 5 जोड़िएगा कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा। समझ रहे हैं, एक बार फिर से बोलते हैं। देखिए 4 में क्या कीजिए, गुना 2 प्लस 2, 4 में 2 से गुना कीजिएगा 8, 4 दूनी 8 और 2 जोड़िएगा 10 हो जाएगा, और 10 में 2 से भागा दीजिएगा 5 होगा, 10 और 5 15। उसी तरह से चारों ऑप्शन में से कौन सा इस तरह देखिए आप लोग पहले क्या करें, गुना 2 प्लस 2, अब 3 में गुना 2 प्लस 2 कीजिएगा तो 3 दूना 6 2 8, यहाँ 8 है क्या, नहीं 6 है, ये ऑप्शन नहीं होगा। इसमें चलते हैं गुना 2 प्लस 2 करना है पहले, 2 में गुना 2 कीजिएगा, 2 दूना 4 और 2 6, यहाँ 6 है क्या, नहीं 8 है। इसमें देखिए गुना 2 प्लस 2, गुना 2 प्लस 2, 5 में 2 से गुना कीजिएगा 10 और 10 और 2 12, हाँ 12 है। अब क्या कर रहे थे, 2 से भागा दे रहे थे, ठीक है। यहाँ 2 से भागा दीजिएगा कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। 12 में 2 से भागा दीजिए 6, 12 6 18, हाँ हो रहा है इसी तरह से। यहाँ भी 10 में 2 से भागा दीजिए 5, तो 10 5 15 हो गया था, ये वाला यहाँ हो गया, ठीक है। तो हम लोग का आंसर क्या होगा, सी नंबर। इसको देख लीजिए, ये भी ऐसे भी नहीं होगा, देख भी लेते हैं। गुना 2 प्लस 2 कीजिएगा, गुना 2 प्लस 2 तो 7 दूना 14, 2 16, यहाँ 10 है 16 होना चाहिए था। आंसर हम लोग का यही हो जाएगा इस तरह से, यही ऑप्शन है सी नंबर। 10 नंबर क्वेश्चन देखिए, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। SSC CGL 2016 पूछा क्वेश्चन। देखिए उद्देशिका, संविधान, तो ऑप्शन दिया हुआ शब्द, शब्दकोश, विषय वस्तु, पत्रिका, स्पष्टीकरण, कविता और प्रस्तावना पुस्तक। देखिए जिस प्रकार संविधान की, देखिए क्या होगा इसमें, जिस प्रकार संविधान की उद्देशिका होती है, जिस प्रकार संविधान की उद्देशिका होती है उसी तरह पुस्तक की प्रस्तावना होती है। हम लोग आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। उसी तरह पुस्तक की प्रस्तावना होती है। दोस्तों आज का हम लोग 10 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। आपका 10 में से कितना नंबर आया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।